बुरा समय बीथ जाएगा एक नगर में एक राजा रहते थे एक दिन विद्वान संत राजा के नगर पहुँचे राजा संत के पास गए और उन्हें अपने महल में आने के लिए आमंतरित किया राजा ने संत की बहुत सेवा की राजा की सेवा से संत प्रसन्न हुए तथा जाते समय राजा को एक ताबीज दे कर गए और राजा से कहा कि जीवन में परेशानियां खत्म नहीं हो रही और आपको ऐसा लगे कि सब कुछ खत्म हो गया है तो इस ताबीज में एक कागज पर मंत्र लिखा है जिसे पढ़ लेन लेकिन इससे पहले यह ताबीज मत खोलना राजा ने संत द्वारा दिये गए ताबीज को गले में पहन लिया कुछ दिन बाद राजा के नगर पर शत्रूओं ने आक्रमन किया शत्रूओं से राजा की सेना हार गई राजा अपने प्राण बचा कर जंगल में भाग गया औ तब ही राजा को संत के ताबीज की याद आई राजा ने तुरंत ताबीज खोला और कागज निकाला उस पर लिखा था यह समय भी कट जाएगा राजा को यह पढ़कर थोड़ा सुकून मिला फिर कुछ देर बाद सैनिकों के कदमों की आवाज आनी बंद हो गई राजा न नहीं रहते हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि समय बदलता है बुरा वक्त हो तो यह सोचना चाहिए कि यह समय भी कट जाएगा